सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम हमारा जो Cooperative Organisation नाम का जो चैप्टर था उसे हम आज ख़त्म करने वाले हैं। आज का जो लेक्चर होगा वो बहुत छोटा सा होगा क्योंकि आज कुछ खास हमारे पास है नहीं। हम यहाँ पे जो टाइप्स ऑफ Cooperative Organisation, मतलब Cooperative Organisations कितने टाइप्स के होते हैं, हम वो यहाँ पे देखेंगे। एंड इसके बाद ये देखेंगे कि जो Cooperative Organisation होता है वो हमारे बैंक से किस तरीके से अलग होता है। What is the difference between a cooperative society and a bank, हम ये दो चीज़ यहाँ पे देखने वाले हैं। तो हमारे पास कुल मिला के सिर्फ दो ही टॉपिक्स हैं एंड वो आज बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। तो पहला जो टॉपिक हमारा आज यहाँ पे आ रहा है वो है टाइप्स ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ या फिर टाइप्स ऑफ Cooperative Organisation. अब, अब Cooperative Organisation क्या होता है ये मैंने कल के लेक्चर में अच्छे से समझा दिया था कि जब कुछ लोग आपस में एक ग्रुप बनाते हैं या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं एक बिजनेस को करने के लिए, जिसमें वो लोग अपने हिसाब से उस ऑर्गेनाइजेशन को चलाते हैं, उसमें पैसा वो लोग अपने हिसाब से लगाते हैं, फिर वहाँ पे जो भी उसका रिटर्न आता है उस रिटर्न को भी वो लोग अपने में बांट लेते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं cooperative organisation. It is basically a group of people जो कि एक पर्टिकुलर सिस्टम के थ्रू, एक पर्टिकुलर वर्किंग सिस्टम के थ्रू वो लोग एक बिजनेस को करते हैं जो कि कोऑपरेशन के साथ होता है। एंड जब वो बिजनेस हो जाता है तो उसके बाद उसका जो भी रिटर्न होता है वो वो लोग आपस में बांट लेते हैं। ठीक है, अब Cooperative Organisation किस टाइप का काम करते हैं, उनमें किस टाइप का काम होता है, उसी के हिसाब से हम आज देखने वाले हैं कि कितने तरह के Cooperative Organisation होते हैं। ठीक है, तो उसमें से जो हमारा सबसे पहला वाला यहाँ पे आ रहा है वो है कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी। अब ये कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या होता है, तो आपने एक चीज़ के बारे में जाना होगा जिसे हम लोग कहते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन। आपने जागो ग्राहक जागो के बारे में ज़रूर सुना होगा। तो ये सब है क्या कि मार्केट में जब बिजनेस हो रहा है तो बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन होते हैं जो कि कुछ ज़्यादा पैसे कमाने के लिए हमारे जो कंज्यूमर्स हैं उन कंज्यूमर्स का अब्यूज़ वो लोग करते हैं। उन्हें वो लोग बहुत ज़्यादा दाम चार्ज करते हैं या फिर जो दाम है वो तो सेम ही रहता है लेकिन उ-, उसी दाम में ख-, ख़राब क्वालिटी का सामान दे देते हैं।
तो कोई भी ऐसा चीज़ जिससे कि कंज्यूमर का शोषण होता है, उस शोषण से बचाने के लिए कंज्यूमर को हम कंज्यूमर प्रोटेक्शन करते हैं। तो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेन एम ही कंज्यूमर प्रोटेक्शन होता है, यानी कि जो कंज्यूमर्स हैं उनको बचाना, कोई उनसे ज़्यादा पैसे ना ले ले या फिर कोई उनको ख़राब सामान ना दे दे, इन चीज़ों से जो कंज्यूमर्स को बचाते हैं, इस टाइप के कोऑपरेटिव सोसाइटी को हम लोग कहते हैं कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या होता है? Consumer cooperative societies are formed with the objective of protecting the consumer interest. Individuals who wish to purchase products at reasonable rates most likely join consumer cooperative societies. In such type of societies, there are no middlemen involved. The product is purchased directly from the producer and sold to consumers. मतलब यहाँ पे बेसिकली होता क्या है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन के ऊपर में ध्यान दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको ये लग रहा है कि मार्केट में अगर आपको जस, जो सामान है वो ठीक दाम पे मिल नहीं पा रहा है, या फिर मार्केट में दाम वही चार्ज किया जा रहा है लेकिन जो सामान है वो आपको ख़राब क्वालिटी का दिया जा रहा है, तो ऐसे केस में आप एक कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपके साथ कोई भी तरीके का ख़राब चीज़ होगा नहीं। यहाँ पे आपको जितना दाम लिया जाएगा उसी के हिसाब से आपको सामान दे दिया जाएगा। तो जिन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का मेन एम कंज्यूमर प्रोटेक्शन होता है, उन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को हम लोग कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। लेकिन यहाँ पे भी एक बात ध्यान में रखने वाली है, वो ये है कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन सिर्फ उन्हीं लोगों का होगा जो कि उस कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर हैं, ठीक है। मतलब ऐसे मार्केट में हम लोग कंज्यूमर प्रोटेक्शन करने जाने वाले हैं नहीं, जो हमारे मेंबर्स हैं सिर्फ उन्हीं का कंज्यूमर प्रोटेक्शन करना ये कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेन एम होता है। बाकी के लोगों को करना है कि नहीं करना है वो हमारे मतलब that is not our subject. हमारा जो मेन चीज़ है वो ये है कि जो हमारे मेंबर्स हैं उनका कंज्यूमर प्रोटेक्शन हो, उनको ठीक दाम में अच्छा सामान मिले, ये हमारा कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी का काम होता है, ठीक है। फिर इसके बाद जो हमारा अगला वाला है वो है प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी। अब इसका नाम ही से समझ में आ रहा है कि यहाँ पे किसी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है एंड उस चीज़ को बेचा जा रहा है। Here something is being manufactured and sold. So producer cooperative societies are formed with the objective of protecting the interest of small producers. These cooperatives help producers in maintaining their profit and also to assist producers in procuring items that will be helpful in production of goods and services. मतलब जो प्रोड्यूसर्स जिनका मतलब जैसे कंज्यूमर का शोषण होता है तो ठीक उसी तरीके से प्रोड्यूसर्स का भी शोषण होता है। तो जो प्रोड्यूसर्स हैं जो कि सामान बना करके बेचते हैं, उन लोगों की मदद करने के लिए जिन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को बनाया जाता है उन्हें हम लोग प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे बेसिकली होता क्या है कि जो छोटे-मोटे मैन्युफैक्चरर्स हैं, जैसे आप मान के चल लीजिए आपके बगल में जो साड़ी का जो ये बनाने वाला होगा, जो साड़ी के जो छोटे-मोटे जो कॉटेज इंडस्ट्रीज होते हैं, तो उन कॉटेज इंडस्ट्रीज वो लोग जब आपस में एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना लेते हैं जिसमें बेसिकली उन लोगों के प्रोडक्शन के रिगार्डिंग काम होता है कि कैसे ये लोग अपना प्रोडक्शन को बिना किसी प्रॉब्लम के साथ कर सकते हैं, अगर इन लोगों के प्रोडक्शन में कोई दिक्कत आती है तो कैसे उसको सॉल्व किया जा सकता है। तो इ-, इस टाइप के कोऑपरेटिव सोसाइटी को जहाँ पे बेसिकली जो मेंबर्स होते हैं वो किसी न किसी चीज़ के प्रोड्यूसर्स होते हैं, एंड ताकि उन मेंबर्स का जो इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्टेड रहे, तो उसे हम लोग कोऑपरेटिव प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, जैसे मैं अगर बात करूं तो अमूल जो है, अ-, अमूल बेसिकली उसी टाइप में आता है। जो दूध के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो दूध वाले होते थे, जो, जो छोटे-मोटे किसान जो कि दूध बनाते थे, तो उन लोगों का जब एक कोऑपरेशन सोसाइटी बना दिया जाता है जहाँ पे उन लोगों में ये तय हो जाता है कि इतने दाम पे कम से कम दूध मार्केट में बेचा जाएगा, ये दाम है जिसके ऊपर दूध को बेचा जा ही नहीं सकता है, तो जो प्रोड्यूसर्स का कोऑपरेटिव सोसाइटी होता है उ-, उसे ही हम लोग प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद जो अगला वाला आता है वह है credit cooperative society. Now these cooperative societies are set up with the objective of helping people by providing credit facilities. They provide loans at a minimum rate of interest and flexible repayment tenure to its members and protect them against high rates of interest that, that are charged by private money lenders. मतलब क्रेडिट से ही समझ में आ रहा है कि जिन कोऑपरेटिव सोसाइटीज का काम होता है सस्ते दामों में लोगों को लोन देना, उस, उसे हम लोग कहते हैं क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी। अगर जो नॉर्मल बैंक है वो अगर आपको सात आठ परसेंट इंटरेस्ट के रेट पे आपसे आपको अगर वो लोन दे रहा है तो उसी टाइम पे ये अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी होगा तो वहाँ पे फाइव से लेके सिक्स परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट आपको मैक्सिमम चार्ज किया जाएगा। तो जिन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को इसलिए बनाया जाता है ताकि वहाँ पे कम से कम इंटरेस्ट रेट पे, कम से कम कॉस्ट पे लोगों को लोन दिया जा सके, उन लोगों को लोन दिया जा सके जो कि किसी नॉर्मल बैंक या फिर एनबीएफसी से लोन ले नहीं सकते हैं, तो उस टाइप के कोऑपरेटिव सोसाइटी को हम लोग क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, फिर हाउसिंग होता है। So housing cooperative societies are formed with the objective of providing housing facilities to the members of the society. This proves to be beneficial for the lower income groups as it allows them to avail housing benefits at a very affordable price. अब घर खरीदना हर किसी का सपना होता है, लेकिन मार्केट में अगर ऐसे घर खरीदने जाएं तो बहुत धक्के खाने पड़ते हैं, यहाँ जाओ वहाँ जाओ, इस ब्रोकर को पैसे दो, इस ब्रोकर को पैसे दो, तब जाके एक घर आखिरकार हमें मिल पाता है। तो इन झंझटों से लोगों को बचाने के लिए, ताकि लोगों को बहुत आसानी से और कम दाम पे यहाँ पे लोगों को जो घर हैं वो मिल सके, तो इस टाइप के कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को हम लोग कहते हैं हाउसिंग कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। मतलब कम से कम दामों में लोगों को घर देना, ये काम जिस कोऑपरेटिव सोसाइटी का होता है उसे हम लोग हाउसिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि जो मतलब कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी क्यों ना हो, उसमें जो जो मेंबर्स हैं सिर्फ उन्हीं को उसमें वो बेनिफिट दी जाती है। हाउसिंग वाले में सिर्फ जो मेंबर्स होंगे उन्हीं को कम दाम पे घर दिए जाएंगे। फिर क्रेडिट वाले में जो उसके मेंबर्स होंगे सिर्फ उन्हें ही क्रेडिट दिया जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पे याद रखना है। नॉर्मल जनता में ऐसे हम लोग बांटते फिरेंगे नहीं, जो मेंबर्स होंगे सिर्फ उन्हीं को हम लोग कम दाम में क्रेडिट यहाँ पे देने वाले हैं। ठीक है, फिर इसके बाद जो अगला वाला आता है वो है marketing cooperative society. Now these societies are formed with the objective of providing small producers a platform to sell their products at affordable prices and also eliminate middlemen from the chain, thus ensuring adequate profits. अब देखिए कुछ कुछ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ ऐसे होते हैं, मतलब ये बेसिकली एक मार्केट टाइप के होते हैं। यहाँ पे जो नॉर्मल प्रोड्यूसर्स जो कि उतने ज़्यादा लोगों को अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि हम जानते हैं कि एक बार सामान अगर बन जाता है तो उसकी मार्केटिंग करनी होती है, फिर उसको अलग-अलग होलसेलर्स को, रिटेलर्स को, डिस्ट्रीब्यूटर्स को, इतने लोगों को माल देना होता है। तो जो प्रोड्यूसर इतना सारा तामझाम नहीं कर सकते हैं, जिनके पास ना उतने पैसे हैं ना रिसोर्सेज हैं, तो उन प्रोड्यूसर्स को एक प्लेटफॉर्म दे दिया जाता है कि ये हमारी कोऑपरेटिव सोसाइटी है, अगर आप इसके मेंबर बनते हैं तो यहाँ पे आकर आप अपना सामान हमारे प्लेटफॉर्म पे आके बेच सकते हैं और यहाँ पे आपका जो प्रॉफिट होगा वो अगर मार्केट में बेचने से पाँच रुपये का प्रॉफिट आता होगा तो यहाँ पे आठ रुपये का प्रॉफिट आएगा। तो ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो कि बेसिकली इस एम से बनाए जाते हैं कि जो भी उसके मेंबर्स होंगे उन मेंबर्स को एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा ताकि उस प्लेटफॉर्म पे वो लोग अपने प्रोडक्ट्स को बेच सके, उसे हम लोग मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। मतलब बेसिकली जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ प्रोड्यूसर्स को सामान बेचने में हेल्प करते हैं उसे हम लोग मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, अब जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो है cooperative organisation and joint stock company में क्या डिफरेंस है। मैंने जब आपको टाइप्स ऑफ बिजनेस पढ़ाया था तो मैंने उसी टाइम पे आपको बोल दिया था कि आपके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है वो है जॉइंट स्टॉक कंपनी। तो अभी हम जितने भी चैप्टर्स यहाँ पे पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे chapters basically types of business organisation, मतलब बिजनेस को किन-किन तरीकों से किया जा सकता है उन्हीं के ऊपर में ये बेस्ड है। तो उसी में से अभी जिस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम बात कर रहे थे वो है Cooperative Organisation. तो क्योंकि जॉइंट स्टॉक कंपनी हमारा मेन है इसीलिए हमें ये जानना हो, होता है कि जॉइंट स्टॉक कंपनी एंड इसमें क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों में फर्क क्या होता है। तो सबसे पहली बात अगर करें तो Cooperative Organisation में क्या होता है, It is formed by a group of persons belonging to one class. It deals with members only. And joint stock company में क्या है, it is formed with various classes of people and deals with the public. अब देखिए कोऑपरेटिव एंटरप्राइज में क्या होता है कि उसमें जो भी लोग उसके मेंबर्स होते हैं वो सभी एक जैसे सोच रखने वाले होते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे क्रेडिट देने का यहाँ पे अगर काम कर रहा हूँ, अगर मैं क्रेडिट देने के लिए एक Cooperative Organisation बना रहा हूँ तो उसमें हर एक आदमी उसी टाइप का होगा। ठीक है, मतलब यहाँ पे जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि जो कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो एक ही टाइप के लोग, मतलब या तो हाई क्लास लोग आपस में बनाएंगे, या तो मिडिल क्लास लोग आपस में बनाएंगे, या तो लोअर क्लास लोग आपस में बनाएंगे। जबकि कंपनी में क्या होता है कि अलग-अलग क्लासेस के लोग उसे बनाते हैं। कुछ हाई क्लास से लोग होते हैं तो कुछ लो क्लास के लोग होते हैं तो कुछ मिडिल क्लास के लोग होते हैं।
तो कोऑपरेटिव एंटरप्राइज में एक ही मतलब ये रूल नहीं है कि ऐसा होना चाहिए, बट प्रैक्टिकल लाइफ में देखा यही जाता है कि एक टाइप के लोग जिनका एक जैसा सोचना है, एक जैसा इनकम है, जो कि एक जैसे उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, तो वो लोग आपस में मिल करके एक कोऑपरेटिव एंटरप्राइज बनाते हैं, जबकि कंपनी के लिए ऐसा कुछ नहीं है। अब Cooperative Organisation सिर्फ अपने मेंबर्स के साथ ही काम करता है। कोई भी Cooperative Organisation हो उसमें सिर्फ उसके मेंबर्स के लिए ही काम होगा, जबकि कंपनी में यहाँ पे जो नॉर्मल पब्लिक है उसके लिए काम होता है। फिर अगर बात करें Cooperative Organisation का तो it works without profit motive. मतलब देखिए, मतलब ये बोलना ठीक नहीं होगा कि it works without profit motive, इसका मेन रखना होगा कि इसमें जो प्रॉफिट मोटिव है वो कम रहता है। मतलब Cooperative Organisation सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रॉफिट अर्न करने के लिए ही बनाया जाता है, प्रॉफिट मोटिव रहता है, लेकिन उससे भी बड़ा चीज़ जो यहाँ पे रहता है वो रहता है कि जो लोग मार्केट में नॉर्मल तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं उन लोगों के लिए यहाँ पे काम करना, जो कि हमने यहाँ पे देखा कि कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब जो लोग मार्केट में उनको ये लगता है कि मार्केट में सामान बहुत ज़्यादा दाम पे मिल रहा है, तो उन लोगों के हेल्प के लिए यहाँ पे कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी को बनाया जाता है। फिर, फिर प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में हमने क्या देखा कि जो प्रोड्यूसर्स मार्केट में नॉर्मल सिस्टम को अपना करके बेच, बेच नहीं पा रहे हैं उन लोगों की हेल्प के लिए प्रोड्यूसर कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाया जाता है। फिर क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी जो लोग मार्केट में लोन आसानी से ले नहीं पा रहे हैं उनके लिए ये। तो हर एक में हम ये देख रहे हैं कि जो पहला मोटिव है वो यही है कि भाई हमें यहाँ पे लोगों की हेल्प करनी है, बाद में अगर प्रॉफिट होगा तो देखा जाएगा। जबकि कंपनी में क्या होता है कि मेन एम ही यहाँ पे प्रॉफिट मेकिंग रहता है, ठीक है। फिर अगर ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें तो कोऑपरेटिव का क्या होता है, its object is to eliminate middle man in the chain of distribution. अब देखिए मार्केट में कोई भी चीज़ महँगा इसलिए होता है क्योंकि उसके साथ बहुत अलग-अलग लोग एसोसिएटेड होते हैं। होलसेलर्स हो गए, रिटेलर्स हो गए, फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गए, इतने टाइप्स के लोग, अलग-अलग टाइप्स के लोग उसमें एसोसिएटेड रहते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि कोई भी चीज़ मार्केट में महँगा हो जाता है। लेकिन कंज्यूमर सॉरी क्रेडिट मैं क्या बोल रहा हूँ, Cooperative Organisation में क्या होता है कि बेसिकली यहाँ पे वो जो लोग जो कि नॉर्मल मार्केट में हो करके दाम को बढ़ा दे रहे हैं तो उन लोगों को यहाँ से हटा दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि तभी जा करके वो सामान जो है वो सस्ता हो पाएगा। जबकि कंपनी का मेन एम क्या होता है, it is capitalistic in nature and encourages competition. अब कंपनी का मेन होता है कि हमें यहाँ पे बिजनेस करना है, तो वो ये चीज़ देखता नहीं है कि कितने लोग हैं कितने लोग हैं नहीं। उसका मेन ये है कि भाई हमें यहाँ पे कंपटीशन को इंक्रीज करना है। मतलब अगर मार्केट में वो सामान कोई दस रुपये में दे रहा होगा तो हम वही सामान यहाँ पे नौ रुपये में देने की कोशिश करेंगे। तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो प्रॉफिट मोटिव ही होता है, मतलब कंपटीशन करके प्रॉफिट अर्न करना, ये इसका मेन एम रहता है। जबकि यहाँ पे जो Cooperative Organisation होते हैं उसका एम रहता है कि जो बिचौली लोग हैं उनको हटा देना, ठीक है। फिर अगर कितने लोग यहाँ पे यहाँ पे मेंबर हो सकते हैं तो कोऑपरेटिव के केस में मिनिमम दस लोग होने चाहिए एंड कोई ऊपर का लिमिट है नहीं, अब जितने लोग चाहे उतने लोगों को रख सकते हैं। जबकि कंपनी के केस में हम जानते हैं कि भाई अगर प्राइवेट कंपनी हुआ तो मिनिमम दो और मैक्सिमम दो सौ, एंड अगर पब्लिक कंपनी हुआ तो मिनिमम सात एंड मैक्सिमम का कोई लिमिट है नहीं, ठीक है। फिर है customer, generally the sellers and buyers are same. मतलब यहाँ पे जो मेंबर्स होते हैं वही यहाँ पे, मतलब यहाँ पे बेसिकली होता क्या है कि ये एक पिकनिक पार्टी जैसा है। जो Cooperative Organisation होता है that is like a picnic party. वहाँ पे लोग आते हैं पैसे ले करके, लोग आपस में पैसा मिलाते हैं, एक पिकनिक होता है एंड बस वो लोग घर चले जाते हैं। तो इसी के कारण क्या होता है <clears throat> कि Cooperative Organisation में जो सामान भी Cooperative Organisation के अंदर में ही बनता है एंड जो सामान है वो Cooperative Organisation के लोग ही खरीदते हैं। तो इसीलिए ये बोल दिया जाता है कि क्योंकि उसी ऑर्गेनाइजेशन में सामान का मैन्युफैक्चरिंग भी हो रहा है एंड उसी ऑर्गेनाइजेशन में सामान का जो खरीदारी है वो भी हो रहा है, तो इसी वजह से यहाँ पे जो सेलर्स एंड बायर्स हैं they are the same thing. एक ही लोग होते हैं जो लोग सामान को बनाते भी हैं एंड सामान को खरीदते भी हैं, ठीक है। फिर है the sellers and buyers are not same, जबकि कंपनी में ऐसा हो, हो, ऐसा होता नहीं है। कंपनी सामान बनाती है एंड खरीदने वाले कोई और होते हैं, ठीक है। फिर अगर यहाँ पे बात करें कि जो प्रॉफिट होता है, मैंने यहाँ पे तो बोल दिया कि कोऑपरेटिव में जो प्रॉफिट मोटिव है नहीं, लेकिन प्रॉफिट होगा नहीं ऐसा बात है नहीं। तो यहाँ पे जो भी प्रॉफिट होता है वो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब जो वहाँ के मेंबर्स होते हैं वो उन्हीं लोगों को दे दिया जाता है, ठीक है। मतलब उन्हीं लोगों में उसे उसे बांट दिया जाता है। मतलब कोई आदमी पर्सनली वो पैसे को ले करके जाता नहीं है, ठीक है। जबकि अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो भी प्रॉफिट होता है वो सब शेयर होल्डर्स के बीच में बांट दिया जाता है, ठीक है। मतलब Cooperative Organisation का जो प्रॉफिट है वो Cooperative Organisation में ही वापस से लगा दिया जाता है, जबकि जॉइंट स्टॉक कंपनी में ये जो प्रॉफिट होता है वो सारा प्रॉफिट शेयर होल्डर्स अपने साथ लेकर के चले जाते हैं, ठीक है। फिर अगर मतलब Cooperative Organisation का जो शेयर होता है वो क्या ट्रांसफरेबल है, तो इसका आंसर है इसका आंसर है नो। Cooperative Organisation का जो शेयर्स है वो ट्रांसफर नहीं हो सकता है, जबकि जबकि कंपनी का शेयर जो है वो ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है। फिर अगर बात करें यहाँ पे वोटिंग राइट्स की, तो दोनों में ही वोटिंग राइट्स होते हैं। Each member will have a voting right irrespective of the number of shares taken by him. मतलब यहाँ पे यहाँ पे क्या फर्क है कि अगर आपने 100 शेयर्स लिए होंगे तो भी आपको एक ही वोट मिलने वाला है। मतलब यहाँ पे ये नहीं देखा जाता है कि कितने शेयर्स लिए गए हैं एंड उसके हिसाब से वोटिंग राइट होगा। नो, यहाँ पे वो चीज़ नहीं देखा जाता है। यहाँ पे देखा जाता है कि कितने लोग हैं। अब अगर एक आदमी ने अगर एक हज़ार शेयर्स भी लिए होंगे तो वहाँ पे शेयर्स के हिसाब से वोटिंग होता नहीं है, यहाँ पे कितने लोग हैं उसके हिसाब से होता है। तो यहाँ पे अगर एक ही आदमी सौ शेयर्स का मालिक है तो एक ही वोट यहाँ पे होगा। जबकि इसमें क्या होता है कि हर एक शेयर का वोट होता है। तो अगर एक आदमी हजार शेयर्स अपने पास में रखता है तो इसका मतलब है हजार वोट है उस उस आदमी के पास, ठीक है। फिर है मैनेजमेंट की अगर बात करें तो जो कंपनी के मेंबर्स हो, सॉरी, जो Cooperative Organisation के के मेंबर्स होते हैं सिर्फ वही लोग इसमें भाग ले सकते हैं, मतलब वही लोग इसका मैनेजमेंट चलाते हैं। जबकि कंपनी के केस में यहाँ पे जो मैनेजमेंट होता है वो बाहर के लोग भी चला सकते हैं। अब सर बाहर के लोग कैसे, तो देखिए एक कंपनी का जो मेन मेंबर्स होते हैं वो होते हैं शेयर होल्डर्स, लेकिन ये ये जो शेयर होल्डर्स होते हैं ये लोग कंपनी को चलाते नहीं हैं। यहाँ पे जो कंपनी को चलाने का काम होता है वो दिया जाता है डायरेक्टर्स को। तो ये जो डायरेक्टर्स हैं these are not the members of the company, ये कंपनी के मेंबर नहीं है, तो इसकी वजह से इन लोगों को आउटसाइडर्स बोला जाता है, ठीक है।
तो कंपनी के केस में जो बाहर के लोग जैसे डायरेक्टर हो गया, फिर यहाँ पे अगर बात करें तो सीए हो गया, सीएस हो गया, तो ये लोग कंपनी के मेंबर्स हैं नहीं, बट ये लोग फिर भी कंपनी के मैनेजमेंट में भाग ले सकते हैं। फिर अगर लेजिस्लेचर मतलब कौन सा कानून इस पे लागू होता है, तो Cooperative Organisation के केस में कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट, ये, ये एक कानून का नाम है, वो यहाँ पे लागू होता है। एंड कंपनी के केस में कंपनीज एक्ट 2013 ये यहाँ पे लागू होता है। ठीक है, तो ये थे इसके डिफरेंसेस। अब यहाँ पे मैंने ये चैप्टर ख़त्म कर दिया है। अब इसके बाद जो हमारा अगला चैप्टर होगा वो एक अलग यूनिट से होगा, that is going to be totally from a different unit. हमारा यहाँ पे जो दो यूनिट्स था वो हो चुका है, मतलब हमारे सिलेबस के हिसाब से हमें सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में जानना था वो था ह्यूमन एक्टिविटीज़, ठीक है। एंड ह्यूमन एक्टिविटीज़ के बाद जो हमारा अगला वाला था वो था बिजनेस के बारे में हमें जानना था कि बिजनेस क्या होता है, बिजनेस कितने टाइप का होता है, बिजनेस के कौन-कौन से, सॉरी, बिजनेस के कौन-कौन से उसके ये होते हैं, मतलब बिजनेस में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। एंड इसके बाद हमें जो जानना था वो था कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। तो हमारा ये जो तीन यहाँ पे यूनिट्स है, मैंने दो बोल दिया था, तीन यूनिट्स हैं, तो ये, तो ये जो तीन यूनिट्स है ये यहाँ पे हो चुके हैं। अब इसके बाद जो हमारा अगला यूनिट होगा वो टोटली अलग टॉपिक से होगा। अभी तक हम लोग सिर्फ बिजनेस के बारे में ही पढ़ रहे थे कि बिजनेस को कैसे किया जा सकता है, बिजनेस होता क्या है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ क्या होते हैं, हम इसके बारे में बेसिकली यहाँ पे देख रहे थे, ठीक है। तो मिलते हैं एक अगले वीडियो में एक अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत-बहुत ध्यान रखिएगा।